नमस्कार मित्रों, मैं हूँ अनुराग और आप सुन रहे हैं बोलती कहनियाँ का साप्ताहिक पॉडकास्ट, जहाँ हम आपके लिए लेकर आते हैं चुनी हुई कहानियाँ।
वेलेंटाइंस डे के अवसर पर आज हम आपके लिए लेकर आए हैं शैलेश चंद्र प्रवीर की रचना, उन्हीं के स्वर में शीर्षक है बेंगलोरी प्रेम चौदस।
Radio Playback India.
ये घटना कुछ पुरानी है। पुरानी क्या? काफ़ी पुरानी है, पर है प्यार मोहब्बत से संबंधित। और प्यार कभी बासा पुराना तो होता नहीं। कितना भी बासा क्यों ना हो, खुशबू फिर भी बरकरार रहती है। और खुशबू ना भी रहे तो कम से कम बू तो रहेगी। और रही बात घटना की तो घटनाओं का ना तो कोई पेटेंट होता है और ना ही कॉपीराइट। जो घट गया वह सार्वजनिक है और जो सार्वजनिक है वो सबका है। तो यह घटना भी बासी कड़ी जैसी है। बासी है तो बनी रहे। उबालो, छौंक लगाओ और फिर फिर परोस कर चटखारे लेकर खाओ और खिलाओ। स्वाद तो बढ़िया ही रहेगा। प्रेम चौदस का त्योहार हर साल की तरह इस बार भी आ गया है। बस यूँ समझिए कि चौखट पर ही खड़ा हुआ है। हर तारीख एक एक कदम बढ़ाता, ठीक चौदहवें दिन हर घर में घुस पड़ेगा। इसके आने के पहले से ही इसके आने की आहट नहीं अच्छा खासा शोर शुरू हो जाता है। और फिर बात भारत की हो तो शोर कुछ ज़्यादा ही होता है। भारत तो है ही देश त्योहारों का, और फिर त्योहार ही हुड़दंग का हो तो कहना ही क्या। प्रेम चौदस ने हुड़दंग के मामले में होली को भी पछाड़ दिया है तो उस बरस भी कुछ ऐसा ही हुआ। हुड़दंग मोहल्ले और चौबारों से निकल इंटरनेट की सक्रिय गलियों से होकर दुनिया भर में फैल गया और जयपुर के बाद बंगलोर भी गुलाबी शहर बन गया। गुलाबी शहर? वो कैसे?
<laughs> बस अभी बताते हैं। तो तब तक किसी ने भी हनुमान सेना का नाम तक नहीं सुना था और ना ही शिवालिक जी का। संभव है उनके आस पड़ोसियों ने शायद सुन रखा हो, पर ऐसी संभावना भी कुछ कम ही है। प्रसिद्धि पाने के कई रास्ते हैं जिन पर चलकर आदमी प्रख्यात, विख्यात या कुख्यात हो जाता है। तो शिवालिक जी ने तीसरा शॉर्टकट वाला रास्ता चुना। बनाई एक वानर बुद्धि और प्रकृति वाली सेना और ठीक प्रेम चौदस के दिन चढ़ बैठे शहर भर के पबों पर। अब जब उनकी सेना का नाम ही मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम के सेवक के नाम पर था तो वे भला अपने शहर में स्कूल कॉलेज की छात्राओं द्वारा नवयुवकों के साथ पब में बैठकर सुरापान करने का अमर्यादित काम भला कैसे बर्दाश्त करते? सो कर दिया आक्रमण। और फिर सेना जब हनुमान सेना है तो उसके वानरोचित कर्म पर क्या रोष? मार पीट तोड़ फोड़ उत्पात, ये सब तो होना ही था। अब जो होना था, सो हो गया। बात यही की यहीं रह जाती। लड़कियाँ पीकर खुश, शिवालिक जी पीट कर खुश, मीडिया पीने वाली लड़कियों की पिटाई दिखाकर खुश, और प्रशासन पिटाई पर अपनी मासूम सफ़ाई जताकर खुश। पर इतनी सारी खुशी, और वो भी एक साथ, कुछ विघ्न संतोषियों से बर्दाश्त नहीं हो पाई। ऐसे फुर्सतिया जीव मानो इसी ताक में बैठे रहते हैं कि जहाँ कहीं कोई बेवजह कुछ ज़्यादा खुश दिखे तो फायर ब्रिगेड में पानी की जगह पेट्रोल भरो और लगा दो आग जमाने भर में। और हुआ भी यही। महिलाओं में नैतिकता के झंडा बरदार बने शिवालिक जी को महिला स्वतंत्रता की हिमायती एक पत्रकार मिल गई। ये फुर्सत में थे तो पिटाई कर दी, और वो फुर्सत में थी तो इन पर चढ़ाई कर दी। न पिटाई के पहले उन्हें कोई जानता था और न चढ़ाई के पहले इन्हें। जैसे उदय, वैसे भान, न इनकी चुंदई, न उनके कान। सूरज और चंदा दोनों ही बिल्कुल गोलमोल से, वैसे ही ये दोनों। सो मिल बैठे दीवाने दो और हो गई गुत्थम गुत्था। एक ने पौराणिक वानर सेना बनाई थी तो दूसरे ने अत्याधुनिक इंटरनेट सेना बना डाली। एक सेना में परंपरावादी पुरुष थे जो अमर्यादित आचरण करने वाली युवतियों को पीटते थे तो दूसरी सेना में मुख्यतया आधुनिक युवतियाँ थी जो परंपरावादियों को प्रेम पूर्वक गुलाबी चड्डियाँ भेजने लग गईं। वाह, क्या खूब जोड़ी है। और वैसे भी त्योहार ही लेन देन का है। गिफ्ट लो, गिफ्ट दो।
पोपले मुँह और पिचके पेट वाले तमाम नवयुवक छाती फुलाए सुबह से सच सवर निकल पड़ते हैं लाल गुलाबों के आखेट पर। इसका गमला, उसका बंगला, इसकी क्यारी, उसका बगीचा, और कहीं ना मिले तो फिर दुकानें तो खैर है ही। ग्रीटिंग कार्ड की दुकानों की छानबीन तो हफ्तों पहले से शुरू हो जाती है। लाल दिल की फ़ोटो युक्त कार्ड इनके आकर्षण का मुख्य केंद्र होते हैं, जिनमें समझ ना आने वाली गिटर पिटर सटपट अंग्रेज़ी में जाने क्या क्या लिखा होता है। मगर फिकर नॉट, जब देने वाले को क्या लिखा है समझ नहीं आ रहा तो लेने वाले को भी कौन सा समझ आ जाएगा? रंग देखो, रूप देखो, कीमत किसमें ज़्यादा छपी है ये देखो और खरीद लो। और कार्ड अगर म्यूजिकल हो और खुलते ही ईलू ईलू चिल्लाता हो तो तो कहना ही क्या। अब बची गिफ्ट तो चॉकलेट है, फूलों के गुलदस्ते हैं, ताजमहल है और रूमानी धुन पर कमर में हाथ डाल थिरकते हुए विदेशी गुड्डे गुड़िया हैं और भी बहुत कुछ है। युवतियाँ भी अपने पुरुष मित्रों को ढेरों गिफ्ट दे सकती हैं। वैसे इस घटना के बाद लेटेस्ट फ़ैशन गुलाबी चड्डियाँ गिफ्ट करने है। यकीन न हो तो शिवालिक जी का घर देखाइए। ड्राइंग रूम से लेकर बाथरूम तक गुलाबी चड्डियाँ छोड़ और कुछ नहीं मिलेगा। वैसे हाल फ़िलहाल अगर कोई मैगजीन या अखबार समूह यह सर्वे करा लेता कि देश का सबसे प्रसिद्ध व्यक्ति कौन है तो शिवालिक जी अमिताभ बच्चन को भी शर्मा जाने पर मजबूर कर सकते थे। शहरी लड़कियों को उनका नाम तो नाम पता तक याद हो गया होगा। बिन पते आखिर यह नायाब गिफ्ट कहाँ भेजती? और रही बात देश के नौजवानों की तो उनकी तो शिवालिक जी से लव हेट रिलेशनशिप हो गई। लव इसलिए कि अच्छे अच्छे फन्ने खां गुलाबों की दुकान दोनों हाथों में टांगे कश्मीर से कन्याकुमारी तक चक्कर काट आए। पर किसी सुकन्या ने घास तक नहीं डाली। और यहाँ देखो, एक पचपन साठ साल के बाबा जी पर देश विदेश की लड़कियाँ ऐसी मेहरबान हुई कि गिफ्टों की बारिश सी हो गई। मज़ेदार बात यह है कि हेट की वजह भी यही है। अरे हम सब हट्टे कट्टे नौजवान मर गए थे क्या जो ऐसे बूढ़ों को गिफ्ट? और गिफ्ट भी ऐसी। वैसे देश के युवा समाज का एक बड़ा तबका ऐसा भी है जिसके लिए शिवालिक जी इंडियन आइडियल बनकर उभरे हैं। संभव है इन उत्साही नवयुवकों में कुछ एक आने वाले वर्षों में इनकी राह पर आगे बढ़ प्रसिद्धि को प्राप्त करें। देश विदेश के मैनेजमेंट गुरु भी बंगलोर प्रकरण पर रिसर्च कर इसे अपने संस्थानों के पाठ्यक्रम में शामिल कर सकते हैं। महज लाठी पत्थर जैसे बिन मोल के हथियार लेकर सिर्फ़ एक घंटे का वक्त खर्च करके कोई किस प्रकार विश्व प्रसिद्ध हो सकता है?
कैसे दारू और चट्टी जैसी नितांत मौलिक चीज़ों को जमकर उछालकर कोई स्त्री महिला स्वातंत्र की मिसाल बन सकती है? सात समंदर पार एक नामचीन प्रकाशन समूह है, जिसे हर तरह के सीधे उल्टे विश्व रिकॉर्ड बनवाने और उन्हें दर्ज करने का शौक है। संभव है आने वाले दिनों में हम अपने देश के इन दोनों रणबांकुरों के नाम भी उनकी विश्व रिकॉर्ड की पुस्तक में दर्ज पाएँ। एक को प्रेम चौदस पर पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा गिफ्ट पाने के लिए और दूसरे को दुनिया भर की महिलाओं को बरगलाकर किसी एक शख्स को सबसे अधिक गिफ्ट भिजवाने के लिए। प्रेम चौदस अभी उफान पर है। जब गुजर जाएगी तो उसका खुमार भी उतार पर आ जाएगा और उतरते पानी में मची हुई गंदली रेत को छान लेने में कोई बुराई नहीं। पश्चिम की कालिख को चमकदार रंग समझकर अपने जीवन में पोतते युवाओं की फौज दिन रात महानगरों में बढ़ती जा रही है। पब, डिस्को और रेव पार्टियाँ इनके आधुनिक मंदिर मस्जिद हैं। अपनी संस्कृति से टूटकर अलग होती इस संस्कार शून्य पीढ़ी के प्रति परंपरावादियों का गुस्सा पूरी तरह गलत नहीं है। लेकिन शिवालिक जी ने जिस तरह इस गुस्से को अभिव्यक्ति दी, वह गलत है। राज्य में अपने पक्ष की सरकार होने के गुमान में जो सीमाएँ लांघी, वह गलत है। राजनीतिक नेतृत्व ने जिस प्रकार इस प्रकरण पर अपनी आँखें मूंद ली, वह गलत है। कानून की रक्षक पुलिस जिस प्रकार सत्ता रूढ़ दल की दासी बन दोषियों के सामने मुजरा करती दिखी, वह गलत है। दूसरी ओर, महिला अत्याचार का विरोध करना और नारी स्वातंत्र का परचम बुलंद करना बिल्कुल भी गलत नहीं है, लेकिन विरोध स्वरूप शराब नोशी को बढ़ावा देना गलत है। नैतिकता को ऊँची खूंटी पर उल्टा टांग अपने अधोवस्त्र उपहार में भेजना गलत है। स्त्री की स्वतंत्रता को बेहुदे शर्मनाक ढंग से परिभाषित कर समुचित नारी जाति का अपमान करना गलत है। अनैतिकता और कदाचार को स्त्री के अधिकार के बतौर दर्शाना गलत है। गलतियों के इस सिलसिले को इस अंजाम तक पहुँचाने वाले एक स्वयंभू नेता थे तो दूसरी स्वघोषित पत्रकार। ईश्वर इनसे और इन जैसे सभी महापुरुषों और स्त्रियों से देश की रक्षा करें।